बात करने वाले हैं कि पर्धान मंत्री किसान समान निदी केंद्रगत जिदना भी किसान है ठीके जोद यहाँ पर यहाँ पर एक खुषखबरी निकल क्या रहे है कि आपको 6000 के जगव पर आपको किसान निधी 6000 से बढ़ा कर 8000 रुपया करने की त्यारी किंद्रिये केबिनेट में इसी माह परस्ताव संभव है मनों हो सकता है कि आपको किंद्रिये केबिनेट के बैठाग में आपको इस इसी माह से आपको परस्ताव के समभवना किया जा रहा है जैसा कि है पर फेपर कर्टिंग के मादब से बता रहा है जैसे के पर देकी किलियर भी लिखा गया है कि किंद्र सरकार पांच राज्यों में विधान सभा चुनाव से पहले किसान समान निधी की रकम बढ़ाने कर सकती है ठीक है जैसे पर चुनाव यहां पर होने वाला है तो है जैसे के लिखागा है कि चुनाव से पहले किसान समाने इंधी के रकम बढ़ाने की घुसना कर सकती है अभी एक किसान पड़िवार को दलाना छे हजाजा रुपिया मिलते है यानि आपको जब दोटो इस अलाना चेहाजा रुपिये मिलते हैं अब आठ रुपिये देने की त्यारी है इस फैसले से साथे आठ करोर किसान पड़िवार को फैदा होगा यह पैसा डारेक्ट बेनी बेनी फीट ट्रांसफर स्कीम के जड़िए मिलता है इन सरकार के सुतirdi बाता रहा है है की इस संमंध में एक परस्ताव इसी चले और किकेंद्री केबिनेट की बैठक में ला जाएगा ठरी मानों कुच कंद्स कारिको जो घ मैंन में बैठक को होगा तक हो सकता है इस हमाह में आपको ठिक है इस जो 8000 रप्या करने की परस्ताव उसके बाता है जो पताएगा है कि इस मत में बढ़ाने वाले खर्च और इसे हुई अनार्थिक पहलूओं का आकलन दिये जा रहा है ठीके इस पीच अगर चुनाव अयोग अचार सहींता की घोसना कर देते हैं तो भी किन सरकार केबिनेट में पस्ताव पास करा कर चुनाव ख प्रजना का फायदा देश के सभी राजियों के किसानों को ठीके आपको सलाना आपको 6,000 रुप्या दिये जाता है ठीके अब आपको बढ़ाकर 6,000 रुप्य के जगह पर 8,000 रुप्या पर देने की परस्ताव किया जारा वो भी आपको इसी मां का समावना आप रखा गया जिसके आपर फेपर के कटिंग से मादम से बताया गया इसी इसका आपर जारी होगा ठीके एक कैबिनेट के बैठे में आपको जारी होगा सुचन ठीके तो आपको 6,000 के जगह पराओ का 8,000 रुप्या आपको मिलने लेगा चलिए इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं फिर एक इनेप डियू के साथ